आइए क्लास एक कॉन्सेप्ट टेस्ट को सॉल्व करते हैं। तो क्लास यहाँ पर आपका क्वेश्चन है कि explain the C one C six alpha linkage in amylopectin. यहाँ पर आपसे कहा गया है कि एमाइलोपेक्टिन में जो C one C six alpha linkage होती है उसको एक्सप्लेन कीजिए। तो क्लास अब आप इस वीडियो को दो मिनट के लिए पॉज कीजिए और सोचिए कि एमाइलोपेक्टिन में C one C six alpha linkage कैसे बनती होगी। आई होप क्लास आपने सोच लिया होगा कि एमाइलोपेक्टिन में C one C six alpha linkage आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे। तो आइए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो क्लास हमारे पास ये एक अल्फा ग्लूकोज की चेन है और क्लास इसी प्रकार से हमारे पास एक और चेन है जो कि अल्फा ग्लूकोज से बनी हुई है। अब क्लास इन दोनों ही चेन्स में जो डिफरेंट अल्फा ग्लूकोज हैं वो आपस में C one C four link के द्वारा जुड़े हुए हैं, जिनको आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब क्लास ये दोनों चेन जो होती हैं ये आपस में किस प्रकार से जुड़ती हैं ये हमें समझना है। तो क्लास जो ऊपर वाली जो चेन है उसके C1 पर जो OH है और जो नीचे वाली चेन है उसके C6 पर जो OH है, यहाँ से डिहाइड्रेशन होता है। और जब यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल निकलता है तो क्लास हमें मिलता है ये स्ट्रक्चर। यहाँ पर आप देख सकते हैं C1 C6 alpha link form हुआ है, या यूं कहें C1 C6 glycosidic bond form हुआ है। आइए क्लास इस टॉपिक की समरी देख लेते हैं। तो क्लास यहाँ पर हमने स्टडी किया डाइसैकेराइड्स को, जहाँ पर हमने मुख्यतः सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज को स्टडी किया। इसके बाद हमने पढ़ा पॉलीसैकेराइड्स को, जहाँ पर मेनली स्टार्च, सेलुलोज और ग्लाइकोजन को स्टडी किया गया। हमने इन डाइसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड्स के स्ट्रक्चर भी स्टडी किए और इनकी कुछ प्रॉपर्टीज को भी स्टडी किया। इसके बाद हमने देखा कि कार्बोहाइड्रेट्स की जो इंपॉर्टेंस है या उनके जो यूजेस हैं वो क्या-क्या हैं। क्लास इस टॉपिक को कवर करने के बाद आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट क्वेश्चंस, एनसीईआरटी के ही एक्सरसाइज क्वेश्चंस और अवंती वर्कबुक में यहाँ पर मेंशन किए हुए क्वेश्चंस, यानी कि क्वेश्चन नंबर वन, टू, फोर और थर्टीन।